मिथुन राशि, यदि आप मिथुन राशि के जातक जातिका हैं तो Shani Dev 29 जून को आपकी राशि के नवम भाव पर वक्री हो रहे हैं। यह 15 नवंबर तक इसी अवस्था में रहेंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Shani Dev जब वक्री गति में गोचर करते हैं तो उनका प्रतिकूल प्रभाव बढ़ जाता है। अतः मिथुन राशि के जातक जातिकाओं में आत्मविश्वास की कमी देखने को मिलेगी। यदि आप नौकरी क्षेत्र से जुड़े हुए जातक हैं तो कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपके हाथ में आए हुए कुछ मुख्य अवसर छूट सकते हैं। यदि आप व्यापार क्षेत्र से संबंध रखते हैं तो लाभ प्राप्ति के लिए जरूरत से अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। परिवार में मानसिक तनाव बना रहेगा और इसके साथ ही नकारात्मकता घर में बढ़ती रहेगी। आपके लिए उपाय है, शनिवार के दिन मंदिर में 16 नारियल Shani Dev के चरणों में अर्पण करेंगे। Shani Dev के सामने दीप दान कीजिएगा। शनि स्तोत्र का पाठ करते रहिए, सब ठीक होगा। जून महीने की 29 तारीख को Shani Dev आपकी राशि के सप्तम भाव पर वक्री हो रहे हैं। यह समय आपको सावधान रहने का है। आपको हर कार्य संभल कर करना होगा। किसी से भी धन का लेन देन करने से परहेज करेंगे। घर परिवार की बातें बाहर नहीं करना है और ना ही किसी से अपने सीक्रेट को लीक आउट करना है। व्यस्तता आपकी अधिक रहेगी। इस समय आपको अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखने की जरूरत रहेगी। यदि आप कोई बड़ा निवेश करना चाहते हैं तो अभी आपको ठहर जाना चाहिए। समय विशेष आपके लिए अनुकूल नहीं है। आपके लिए उपाय है, अपने घर के मंदिर में Shani Dev का चित्र अथवा प्रतिमा खड़ी मुद्रा में स्थापित करें। Shani Dev के वैदिक मंत्र का जप करते रहिए। Shani Dev के सभी मंत्र अमोघ हैं। Shani Dev के मंत्र साधक को असाध्य रोगों से रक्षा करते हैं, दरिद्रता को दूर करते हैं, साधक को अपार धन से संपन्न बनाते हैं। लेकिन यह आप पर निर्भर करता है कि आप उन मंत्रों पर, उन मंत्रों पर कितनी श्रद्धा और कितना विश्वास रखते हैं। यदि आप कन्या राशि के जातक जातिका हैं तो Shani Dev आपकी राशि से षष्ठ भाव पर वक्री हो रहे हैं। यदि आप एडवोकेट हैं, न्यायाधीश पद को सुशोभित कर रहे हैं अथवा दंडाधिकारी हैं तो यह समय आपके लिए विशेष शुभ नहीं है। मामलों के निर्णय को अंतिम रूप देने में विलंब हो सकता है। आपके पास आने वाले अदालती मामलों की संख्या में कमी रहेगी, लेकिन देर सवेर आपकी इच्छा अनुसार कार्य होते रहेंगे। खर्चों पर नियंत्रण रखिएगा, अन्यथा अतिरिक्त कार्य भी करना पड़ सकता है। Shani Dev के अशुभ होने पर जातक जातिकाओं को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। देखिए, आपके लिए उपाय है, जून महीने की 29 तारीख से 5 महीने तक काले तिल मिश्रित जल से भगवान शिव का अभिषेक करिएगा। शनिवार को Shani Dev को अपराजिता पुष्प की माला अर्पण कीजिएगा। ऐसा करने से आपको शनि पीड़ा से निजात मिल जाएगी। तुला राशि, यदि आप तुला राशि के जातक जातिका हैं तो जून महीने की 29 तारीख को रात्रि में Shani Dev आपकी राशि से पंचम भाव पर वक्री हो रहे हैं। कार्य स्थल पर आपके कार्यों को संदेह की दृष्टि से देखा जाएगा। आपके द्वारा किए गए कार्यों पर सवाल भी उठ सकते हैं। अपने अंदर के अहंकार पर नियंत्रण रखिएगा। आपका जीवन साथी से मतभेद हो सकता है। आर्थिक दृष्टि से भाग्य में धन की सकारात्मक स्थिति बन रही है। स्वास्थ्य संबंधी ईएनटी समस्या बढ़ सकती है। गले की, नेत्रों की अथवा कान की समस्या बढ़ सकती है, इसलिए विशेषज्ञ से परामर्श लेते रहिएगा। खान पान दिनचर्या को नियमित करें और व्यायाम जीवन शैली का अंग बनाए रखिएगा। आपके लिए उपाय है, यदि आप तुला राशि के जातक जातिकाएं हैं तो योगाभ्यास करते रहिएगा। प्रतिदिन Shani Chalisa और हनुमान चालीसा का पाठ भी करते रहिएगा, सब ठीक होगा। यदि आप वृश्चिक राशि के जातक जातिका हैं तो Shani Dev आपकी राशि से चतुर्थ भाव पर वक्री हो रहे हैं। आपको अपने परिवार को समय देने की जरूरत रहेगी। परिवार Shani Dev के नकारात्मक प्रभाव से प्रभावित होगा।
सोर्स ऑफ इनकम के अवसर आपसे दूर हो सकते हैं, लेकिन काम का बोझ बढ़ सकता है। संतान आपकी बात नहीं सुनेगी, इस बात को ध्यान रखिए। आपके लिए उपाय है ओम शम अभय हस्ताय नमः अथवा ओम शम शनैश्चराय नमः। इस मंत्र का जाप करें, छाया पात्र का दान करें। किसी रोगी की सेवा करने से आपका सोया हुआ भाग जागृत हो सकता है। यदि आप मीन राशि के जातक जातिका हैं तो 29 जून को रात्रि काल से आपके द्वादश भाव पर Shani Dev vakri हो रहे हैं। यह शनि की वक्र गति आपकी आर्थिक स्थिति को नकारात्मक प्रभाव से प्रभावित करेगी। खर्च सोच विचार कर संभल कर करिएगा। शनि की पांच महीने वक्र गति काल में आप अपने आप को कुछ कमजोर, असहाय महसूस करेंगे। कार्यस्थल पर आप दबाव में कार्य करेंगे, जिससे आप परेशान भी रहेंगे। Shani Dev की वक्री गति काल में आपको आर्थिक स्थिति से जीवन में हानि लाभ दोनों का सामना करना पड़ेगा। आपके मित्र ही आपके विरोधी बनेंगे। आपके लिए उपाय है, दस महाविद्या में एक महाविद्या है बगलामुखी देवी। देवी बगलामुखी मंत्र का जप करना शुरू कर दीजिए। जाप करने से पहले किन्हीं योग्य गुरु से दीक्षा अवश्य ले लीजिएगा। शुद्ध घी में सेवर के फूल, हल्दी की गांठ, नीम के पत्ते, कमल पुष्प के दाने मिलाकर हवन करेंगे, सब नियंत्रण में हो जाएगा।